हाई एवरिवन गईज आज की जो हमारी वीडियो है इस वीडियो में मैंने बहुत ही प्यारी प्यारे से सूट्स की जो पंजाबी सूट्स की कलेक्शन कलेक्ट करके मैं आपके लिए लाई हूँ फास्ट वाला हमारा सूट का पैरेट कलर है इसको बटीक से रैडी करवाया गया है और इस तरह के जो पट्टा से इजली आपको मार्केट से मिल जाती है तो इस तरह अपने सूट को आप डिसाइन कर सकती है बहुत ही प्यारा कलर है जे वाला भी और इसको भी आप बटीक से ready करवा सकते हैं combination भी बहुत प्यारा है गाईस और इन्होंने प्लाजों के साथ इसे stretch करवाया है हालका सा cut work करवा लीजे आप अपनी आरम पर next वाला हमारा suit है जो इसको suit को जो fabric है वो market से इसी तरह से आपको मिल जाएगा लेकिन इसके साथ combination भटा लेकि और जो lace है वो mirror वाली जैपुरी टाच दिया गया है उसको और वो mirror वाली lace है जो लगवाई गई है next वाला हमारा जो silk का suit है इसको बटीक से इसे हलकी embroidery करवा सकते हैं आप लोग इस तरह से हलकी बिलकुल गेरे पर और गांजा का दपटा इस तरह पेंट करवा के उस पर भी embroidery करवा सकते हैं अगर आपको बना मनाया suit मिल रहा है market में से तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो आप पिक से देखके इस तरह से अपनी बटीक से है जो suit को ready करवा सकते हैं नेक्स्ट वाला भी बहुत ही प्यारा combination है और थोड़ा सा light है जिन लोगों को light color combination पहना अपसान है जो उनके लिए है नेक्स्ट वाला हमारा black और green है और इसके दपटे को two shaded मनाया गया है जानिके black और parrot color का इसे dye करवाया गया है और बिल्खुल plane है आप तोड़ी से हलकी सी golden color की piping लगवा सकते हैं बटन वगएरा भी लगवा सकते हैं जैसे के इस वाले suit में लगवाए गये हैं और जैनीवी blue है इसको भी अच्छे से अच्छा सा बनाना है तो आज कल क्या होता है कि मार्केट में काफी तरह के फैब्रिक मिल जाते हैं काफी तरह के जो fancy फैब्रिक होते हैं जैसे के like silk के कपड़े पर थोड़ी थोड़ा सा टच दिया गया है mirror का जा फिर chiffon के कपड़े पर तुसे lining लगवा कि आप stitch करवा सकते हैं चीन मीन का कपड़ा होगा काफी तरह के कपड़े जो fabric होते हैं नेक्स्ट वाला हमारा सूट है जो इस तरह ओरेंज कलर का सिल्का कपड़ा लेके अब थोड़ी सी हलका सा गोटा लगवा के गेरे पर और इसके साथ combination दपटा ले सकते हो मुझे personally जे वाला सूट बहुत ही प्यारा लगा इसका combination बहुत प्यारा है नेक्स्ट वाले का भी combination बहुत ही प्यारा है और white सलवार के साथ इस तरह आप जरू नार कली इसे थोड़ा सा जो डिजाइन किया गया है फ्रॉक को नॉर्बल जो हम फ्रॉक नातियां गोल गेरे वाली वो नहीं है इसे थोड़ा सा हलका सा और पजामी को भी थोड़ा दिजाइन किया गया है combination बहुत प्यारा है next suit का हमारे का light मेहंधी कलर है जाने के आप light parrot भी कह सकते हैं महरून के साथ बहुत ही प्यारा combination है इसे बटीक से त्यार करवा सकते हैं और बहुत ही चुनीक सी embroidery इस पर की गई है next वाला हमारा जो जैलो सूट है इस पर भी embroidery की गई है और जे वाला है जो पिंक के साथ है गाई जिस तरह से तो गाइस जी वाला सूट काफ की अच्छा है और next वाला हमारा black color का है golden color की तुपट्टे के साथ इसका कपड़ा वी अगर ऐसा ही आपको फैब्रिक मिल जाता है जानके transparency कपड़ा होता है जो net वाला अगर वो मिलता है आपको तो अच्छा है अगर नहीं मिलता तो आप जो net की वाजू भी लगवा सकते है mostly जो suit होती है उन पर जिन पर lining लगवानी पड़ती है तो आप अगर आरम पर lining नहीं लगवाते तो काफी अच्छी है जो आपको look मिल जाती है नेक्स्ट वाला हमारा combination है जो blue के साथ pink का है काफी अच्छा लगता है और बहुत ही प्यारा जो combination है और आप fabric अपनी choice के according लगता है नेक्स्ट वाला भी हमारा plajo के साथ ही है इसके भी शर्ड़ का कपड़ा आपको इसी तरह मार्किट में से मिल जाएगा और आप इस तरह बोटनेक में पहले वी आपको बोलती हूं कि अगर आप plaja stitch करवाते तो उसके साथ प्लीस आप बोटनेक की stitch करवाई जैसे इन्होंने भी boat neck की stitch करवाया है क्योंकि प्लाजों के साथ है जो boat neck ही अच्छा लगता है boat neck से fitting बहुत अच्छी आती है और प्लाजों के साथ तो बहुत अच्छा लगता है तो next वाला हमारा suit है जो mustard color का है और royal green color के साथ जो दपटे का combination है जो suit का और गोटा पती का इस पर बर्क किया गया है आप करवा भी सकते हैं बर्क और आपको market में सी बना बनाया है इस तरह suit भी easily आजकल तो मिल जाते हैं अब टीक से नेक्स्ट वाला white के साथ combination है lemon और थोड़ा green का टच दिया गया और लिस लगा के stitch करवा सकते हैं तो जही हम हमारी आज की collection थी thank you so much guys video देखने के लिए thank you